तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली जैसा कि आप सभी लोगों को दो हज़ार पच्चीस के बोर्ड एग्जाम के लिए प्रिपेयर कराया जा रहा है और इस प्रिपरेशन की जर्नी में जो क्लास ट्वेल्थ के उर्दू के वीडियोस आप लोगों को मिल रहे थे, यानी कि जो क्लासेस दिए जा रहे थे वो एक दो दिन अब्सेंट करके दिए जा रहे थे, यानी कि रेगुलर वीडियो नहीं अपलोड हो पा रहा था। इसके पीछे का वजह यह है कि हम और हमारी पूरी टीम जो है ना ज्ञापन एंट्रेंस एकेडमी पर बिजी थे, क्योंकि वहाँ पर Bihar D El Ed entrance exam की तैयारी फ्री ऑफ कॉस्ट कराने में हम लोग जुटे हुए थे और पूरा जी जान झोंक चुके थे फ्री ऑफ कॉस्ट तैयारी कराने के लिए, ठीक है ना। तो इसी वजह से Gyapan academy पर आप लोगों को रेगुलर लगातार वीडियो देखने को नहीं मिल रहा था और ट्वेल्थ क्लास के उर्दू का वीडियो देखने को भी मिल रहा था तो एक दो दिन अब्सेंट करके देखने को मिल रहा था। लेकिन अब मैं आप सभी लोगों को बता देना चाहती हूँ कि हम लोग फाइनली फ्री हो चुके हैं ज्ञापन एंट्रेंस एकेडमी से, क्योंकि Bihar D El Ed entrance exam जो है ना अभी हो रहा है, जितने भी स्टूडेंट हैं वो एग्जाम दे रहे हैं, ठीक है। तो हम लोग ज्ञापन एंट्रेंस एकेडमी से फ्री होकर फाइनली पूरे एनर्जी के साथ Gyapan academy पर एंट्री कर चुके हैं। अब दो हज़ार पच्चीस के बोर्ड एग्जाम के लिए आप सभी लोगों की तैयारी एकदम धुआंधार, ज़बरदस्त और एनर्जेटिक होने वाली है, ठीक है ना। चाहे आप क्लास टेंथ में हो या फिर ट्वेल्थ में हो, दोनों क्लास के ऑल सब्जेक्ट की तैयारी एकदम ज़बरदस्त अंदाज में कराई जाएगी, सिर्फ उर्दू सब्जेक्ट नहीं, सभी विषयों की, ठीक है। पंद्रह चार दो हज़ार चौबीस डेट याद रख लीजिए, पंद्रह अप्रैल से आप लोग को लगातार वीडियोस देखने को मिलेंगे सभी विषयों की, Hindi, English, Urdu, science, history, mathematics, मतलब ट्वेल्थ क्लास के ट्वेल्थ क्लास में जो लैंग्वेज सब्जेक्ट है उसकी और टेंथ क्लास में सभी विषयों की, यानी कि ऑल सब्जेक्ट की तैयारी कराई जाएगी। तो अगर आप दो हज़ार पच्चीस के बोर्ड एग्जाम में टॉप ऑफ the best बनना चाहते हैं तो एक भी वीडियो मिस मत कीजिएगा। पंद्रह तारीख से एकदम एनर्जेटिक क्लास चलेगी, तो एक भी क्लास आप लोगों को मिस नहीं करना है, पहले ही मैं बता दे रही हूँ। अब इसका मतलब ये नहीं कि इसके पहले मैं आप लोगों को उर्दू में जितना भी चैप्टर पढ़ाई हूँ उसको पढ़े ही ना, उसको छोड़ दें, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। ट्वेल्थ क्लास के उर्दू में चैप्टर नंबर नाइन तक पढ़ाया जा चुका है और आज के इस वीडियो में दसवां चैप्टर कंप्लीट होने वाला है। तो मेक श्योर कि आप लोग नाइन चैप्टर तक पढ़ चुके हो और आज के इस वीडियो में दसवां चैप्टर कंप्लीट कर लीजिए और फिर आगे रेगुलर क्लास चलेगी, आगे का चैप्टर कंप्लीट करा दिया जाएगा, ठीक है। तो उर्दू में तो फुल मार्क्स मैं आप लोग को दिला कर रहूँगी, आप लोग उर्दू में टेंशन मत लीजिए, एकदम टेंशन जब तक मैं हूँ उर्दू में टेंशन लेने की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। बस एक कमी जो कि हमेशा जो है ना मुझे दुख पहुँचाती है वो ये है कि वीडियो को आप लोग लाइक शेयर बहुत ही कम करते हैं। देखिए ये बहुत गलत बात है, आप लोगों को free of cost all subject की तैयारी कराई जा रही है तो फिर आप लोगों की भी तो ये जिम्मेदारी बनती है कि आप लोग वीडियो को लाइक शेयर करें। तो बस यही एक कमी है जो कि मुझे बहुत ज़्यादा दुख पहुंचाती है, आप लोग लाइक शेयर बहुत कम करते हैं। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और वीडियो को आप लोग को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक नहीं करना है, एक ही बार लाइक करना है, ठीक है। लाइक एक बार किया जाता है और बाकी जितना ज़्यादा हो सके आप लोग शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करवाएँ ताकि सभी लोग जुड़ जाएँ और बोर्ड एग्जाम की तैयारी एकदम धुआंधार अंदाज में हमारे साथ मिलकर करें, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ट्वेल्थ क्लास की उर्दू का चैप्टर नंबर टेन जिसका नाम है Ibrahim saqqah, आज के इस वीडियो में कंप्लीट होने वाला है एकदम धुआंधार अंदाज में, एकदम ज़बरदस्त एनर्जेटिक क्लास होने वाला है आज का, क्योंकि ये जो चैप्टर है ना, दसवां चैप्टर Ibrahim saqqah, ये एक अफसाना है और इतना ये इमोशनल अफसाना है जिसमें कहीं कहीं खुशी भी है और कहीं कहीं गम भी है, यानी कि कहीं कभी कभी खुशी और कभी कभी गम, यानी कि कभी खुशी कभी गम वाला मोमेंट है, ठीक है। और लास्ट में ले जाकर इमोशनल कर दिया गया है, भावुक कर दिया गया है। जिस तरह आप लोग फिल्म नहीं देखते हैं कि लास्ट में ले जाकर हीरो और हीरोइन को मार देता है, तो उसी तरीके से यहाँ पर जो है ना इस कहानी में भी है, लास्ट में हीरो और हीरोइन की मौत हो जाती है, ठीक है। मतलब कि हंसी भी है, खुशी भी है और गम भी है, ठीक है। तो और लास्ट में बहुत ज़्यादा ले जाकर, मतलब कि जो साफ दिल वाले होंगे ना वो इस कहानी को सुनने के बाद सुनने के बाद लास्ट में जाकर मुझे लगता है कि वो रो भी देंगे, इतना ये इमोशनल ये कहानी है, ठीक है। पच्चीस साल के बाद की कहानी बताई गई है और फिर पच्चीस साल पहले की कहानी बताई गई है, यानी कि फ्लैशबैक में लेकर चला गया है और फिर प्रेजेंट में लाया गया है, ठीक है। बहुत ही मज़ेदार ये कहानी है, मैं आप लोगों को ये कहानी बताऊंगी, लेकिन इससे पहले, इस अफसाना को पढ़ने से पहले हम लोग इस अफसाना की जो अफसाना निगार है Salam bin razzaq, इनके बारे में जानेंगे। यानी कि इस अफसाना, इस कहानी के जो लिखने वाले हैं, जो मुसन्निफ़ है, वो कौन है? Salam bin razzaq. तो चलिए Salam bin razzaq के बारे में जान लेते हैं और उसके बाद से मैं आप लोग को ये पूरी कहानी बताऊंगी, ठीक है। तो Salam bin razzaq की पैदाइश हुई थी पंद्रह नवंबर उन्नीस सौ इकतालीस ईस्वी को। देखिए Salam bin razzaq के बारे में जितना भी डिटेल्स दिया गया है मैं बोर्ड पर शॉर्टकट में लिख दी हूँ, ठीक है। और इसका पी डी एफ भी आप लोगों को टेलीग्राम पर डाल दिया जाएगा फ्री ऑफ कॉस्ट, तो आप लोग पी डी एफ का टेंशन नहीं लीजिएगा। आप हो सकेगा तो आपकी इच्छा, आप स्क्रीनशॉट लेकर रख लीजिए, नहीं तो पी डी एफ रख लीजिए, मतलब जिस भी तरीके से हो सके आप लोग कंटेंट रखे रहेंगे तो रिवीजन कर पाएंगे, हाईलाइट करके अंडरलाइन करके प्रैक्टिस कर पाएंगे, ठीक है। तो Salam bin razzaq की पैदाइश पंद्रह नवंबर उन्नीस सौ इकतालीस को हुई थी महाराष्ट्र के पनवेल में, याद रखिएगा पंद्रह नवंबर उन्नीस सौ इकतालीस ईस्वी को महाराष्ट्र के पनवेल में Salam bin razzaq की पैदाइश हुई थी। और तालीम इनकी है डिप्लोमा इन एजुकेशन, यानी कि ये डिप्लोमा इन एजुकेशन किए हैं। फिल वक्त जो है ना ये बम्बई में थे, यानी कि ये पढ़ाई करने के दौरान कुछ दिनों के लिए बम्बई में रहे थे और उसके बाद से बम्बई म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के स्कूल में ये उस्ताद की हैसियत से पैंतीस बरस तक जो है ना नौकरी किए थे और उन्नीस सौ निन्यानवे में ये सुबुकदोश हुए थे, यानी कि रिटायर हुए थे। याद रखिएगा बम्बई म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के स्कूल में ये उस्ताद की हैसियत से, यानी कि एक टीचर की हैसियत से नौकरी नौकरी किए थे। कितने सालों तक ये नौकरी किए थे, मुलाजमत किए थे? तो पैंतीस वर्षों तक। और कब सुबुकदोश हुए, यानी कि कब इनका रिटायरमेंट हुआ? तो उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी में, याद रखना है। उन्नीस सौ चौंसठ में इनका पहला अफसाना शाये हुआ। उस पहले अफसाना यानी कि पहले कहानी का नाम नहीं दिया गया है, लेकिन सिर्फ इतना बताया गया है कि हाँ पहला इनका जो अफसाना है यानी कि पहला कहानी वो उन्नीस सौ चौंसठ में शाये हुआ था, तो ये याद रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Salam bin razzaq की कुछ अफसानवी मजमुए का नाम दिया गया है, यानी कि कहानी के किताब का नाम आप लोगों के बुक में दिया गया है। तीन किताबों के नाम जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। पहला है नंगी दोपहर का सिपाही, जो कि उन्नीस सौ सतहत्तर ईस्वी में ये प्रकाशित हुआ था। मुअब्बर ये उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में प्रकाशित हुआ था और शिकस्ता बूतों के दरमियान दो हज़ार एक ईस्वी में प्रकाशित हुआ था और ये सबसे फेमस कहानी का किताब था।
मतलब इन तीनों किताबों में जो सबसे ज़्यादा मशहूर किताब हुआ ना वो शिकस्ता बूतों के दरमियान ये किताब बहुत ज़्यादा मशहूर हुआ, इसको बहुत ज़्यादा मकबूलियत हासिल हुई और उसके साथ साथ Salam bin razzaq को भी बहुत ज़्यादा मकबूलियत हासिल हुई, मतलब ये भी फेमस हुए। तो शिकस्ता बूतों के दरमियान ये काफ़ी इनका मशहूर व मकबूल किताब है, कहानी का किताब है। और इसी का ये कहानी है Ibrahim saqqah. यानी कि क्वेश्चन पूछ सकता है कि Ibrahim saqqah ये जो अफसाना है किस अफसानवी मजमुए से लिया गया है, तो अफसानवी मजमुए यानी कि शिकस्ता बूतों के दरमियान ये जो अफसानवी मजमुआ है यानी कि कहानी का किताब है, इसी का ये कहानी है Ibrahim saqqah. तो Ibrahim saqqah ये जो अफसाना है शिकस्ता बूतों के दरमियान अफसानवी मजमुए से लिया गया है, याद रखिएगा। और ये किताब प्रकाशित किया गया था दो हज़ार एक ईस्वी में। अब देखिए Salam bin razzaq जो है ना वो हिंदी और मराठी भी बहुत अच्छी जानते थे और इसी वजह से हिंदी और मराठी की किताबों को इन्होंने उर्दू में तर्जुमा किया है। जैसे कि माहम की खाड़ी नाम का एक किताब था मराठी में, कृष्ण कोल्हटकर कृष्ण कोल्हटकर द्वारा लिखा गया था, तो उसको उर्दू में ट्रांसलेट करने का काम जो है ना वो Salam bin razzaq किए थे। ठीक है, तो याद रखिएगा माहम की खाड़ी क्या है, ये एक तर्जुमा की गई किताब है, यानी कि ट्रांसलेट किया गया किताब है जो कि कृष्ण कोल्हटकर द्वारा लिखा गया किताब का ये तर्जुमा किताब है। ठीक है, माहम की खाड़ी याद रखना है। उसके बाद से आगे बढ़ते हैं, हिंदी अफसानवी मजमुए का भी नाम दिया गया है, यानी कि इन्होंने एक हिंदी की कहानी का भी किताब लिखा है जिसका नाम है धीनू और ये उन्नीस सौ अट्ठासी में उन्नीस सौ अट्ठासी में प्रकाशित हुआ था। नेशनल बुक ट्रस्ट ने इन इनकी एक और तर्जुमा किताब उसरी हिंदी कहानियाँ जो है ना उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में शाये किया था। यहाँ पर थोड़ा आराम से धीरे धीरे हम लोग समझते हैं, कोई हड़बड़ी कोई जल्दबाजी नहीं है, आराम आराम से समझेंगे। अगर आप लोगों को लग रहा है कि मैं स्लो बोल रही हूँ तो आप लोग वीडियो को फास्ट कर लीजिएगा, अगर आप लोगों को लगेगा कि मैं फास्ट बोल रही हूँ तो आप लोग वीडियो को स्लो कर लीजिएगा। क्वालिटी वगैरह आप लोग मेंटेन कर सकते हैं, क्वालिटी बढ़ा भी सकते हैं, घटा भी सकते हैं, जूम इन जूम आउट सभी तरह सभी तरह का फीचर जो है ना यूट्यूब में दे रखा है, तो आप लोग जिस तरह से भी कंफर्टेबल हो और वीडियो को उस तरह की क्वालिटी में लाकर आप लोग देख सकते हैं। तो नेशनल बुक ट्रस्ट जो है ना ये Salam bin razzaq की एक तर्जुमा किताब है उसरी हिंदी कहानियाँ, यानी कि ये भी ट्रांसलेट किया हुआ किताब है, इसको उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में प्रकाशित किया था। नेशनल बुक ट्रस्ट द्वारा ये किताब को प्रकाशित किया गया था। उन्नीस सौ अंठानवे में Salam bin razzaq को साहित्य अकेडमी का तर्जुमा अवार्ड मिला था। यहाँ पर इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा, उन्नीस सौ अंठानवे में इनको साहित्य अकेडमी का तर्जुमा अवार्ड मिला था, यानी कि ये किताबों का तर्जुमा करते थे, ट्रांसलेट करते थे किताबों को उर्दू में, इसी वजह से इनको साहित्य अकेडमी का तर्जुमा अवार्ड उन्नीस सौ अंठानवे में मिला था। और दो हज़ार चार में इनको साहित्य अकेडमी इनाम मिला। ठीक है, साहित्य अकेडमी इनाम किस वजह से मिला? क्योंकि ये साहित्य शिकस्ता बूतों के दरमियान ये जो किताब लिखे थे ये किताब काफ़ी मशहूर हुआ था, तो यही किताब लिखने की वजह से इनको साहित्य अकेडमी का इनाम मिला था दो हज़ार चार में। तो याद रखना है यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, उन्नीस सौ अंठानवे में इनको साहित्य अकेडमी का तर्जुमा अवार्ड मिला और साहित्य अकेडमी इनाम इनको कब मिला? दो हज़ार चार में मिला। और ये क्यों मिला? तो शिकस्ता बूतों के दरमियान ये किताब लिखने की वजह से मिला। तो यहाँ पर Salam bin razzaq के बारे में सारा डिटेल्स कंप्लीट हुआ, जितना भी जानकारी इनके बारे में दिया गया था वो सारा मैं बोर्ड पर लिखकर आप लोग को बता ही दी। इसकी पी डी एफ की टेंशन आप लोग मत लीजिएगा, पी डी एफ आप लोगों को टेलीग्राम पर डाल दिया जाएगा। अगर आप लोग टेलीग्राम से जुड़े हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं जुड़े हैं तो Gyapan academy official Telegram channel का नाम है, आप लोग सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं, नहीं तो टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया गया है, आप लोग लिंक पर भी क्लिक करके जुड़ सकते हैं। ठीक है, तो इसका पी डी एफ आप लोग टेलीग्राम चैनल से जुड़ कर ले लीजिएगा। अब चलिए मैं आप लोगों को ये पूरी कहानी बताती हूँ, शॉर्टकट में ही बताऊँगी क्योंकि समय का भी ध्यान रखना है, कम समय में हम लोगों को पूरा चैप्टर भी कंप्लीट कर लेना है। ठीक है, तो कहानी ये जो है ना ibrahim saqqah, ये अफसाना यानी कि कहानी है रेगिस्तानी इलाके की। रेगिस्तानी इलाके में एक गांव है जिसका नाम रहता है धोरन गांव। ठीक है, तो इस धोरन गांव में जो है ना गए रहते हैं Salam bin razzaq, यानी कि खुद लेखक इस कहानी में है। ठीक है, ऐसा लग रहा है ना कि ये रियल की कहानी है। ठीक है, तो लेखक जो है ना अपने आप को इस कहानी में शामिल किए हैं। धोरन गांव में जो है लेखक गए रहते हैं इंस्पेक्टर के तौर पर। ठीक है, और ये वही गांव रहता है जिस गांव में ये पच्चीस साल पहले मास्टर साहब हुआ करते हैं, यानी कि टीचर थे। ठीक है, जिस स्कूल में धोरन का धोरन गांव के जिस स्कूल में, यहाँ पर स्कूल में लिख दे रही हूँ, जिस स्कूल में ये इंस्पेक्टर के तौर पर मुआयना करने के लिए गए रहते हैं पच्चीस साल के बाद, उसी स्कूल में जो है ना, उसी गांव के स्कूल में ये पच्चीस साल पहले क्या थे, एक टीचर हुआ करते थे, यानी कि मास्टर साहब हुआ करते थे। ठीक है, तो फिलहाल अभी यहाँ पर करंट की बात की गई, प्रेजेंट की बात की गई है। Salam bin razzaq जो है ना वो धोरन गाँव के स्कूल में इंस्पेक्टर के तौर पर इंस्पेक्टर के तौर पर स्कूल का मुआयना करने के लिए गए रहते हैं। ठीक है ना, वो देखते हैं कि ये वही स्कूल है जहाँ पर मैं पच्चीस साल पहले मास्टर साहब यानी कि टीचर हुआ करता था। ठीक है ना, वहाँ पर देखते हैं Salam bin razzaq कि कोई बदलाव नहीं है, धोरन गांव में कुछ बदलाव नहीं हुआ है, बिल्कुल पच्चीस साल पहले जैसा गांव था उसी तरीके से गांव है। ठीक है, वही मस्जिद का गुंबद, उसके साथ मीनार, ठीक है, और वही चावल की मिल की धुक धुक, मतलब बच्चे जो है ना नहा रहे थे नदी तालाब में और दूर से चावल की मिल की जो आवाज़ थी धुक धुक सुनाई दे रही थी, ऐसा लग रहा है कि सन्नाटे का जो है ना दिल धड़क रहा हो। ठीक है ना, बहुत ही मतलब उस गांव का इनको नज़ारा कुछ रास आ गया, यानी कि अच्छा लग रहा था इनको, मतलब कि ये देख रहे थे कि इतने सालों में ये गांव बिल्कुल भी नहीं बदला है। ठीक है, उसके बाद से ये अब उस गांव की कहानी में खोने लगे धीरे धीरे, मतलब याद आने लगी उस गांव की कहानी पच्चीस साल पहले, क्योंकि उस गांव में वो रहते थे तो पच्चीस साल पहले की कहानी इनको याद आने लगी। तो वही जो है ना Salam bin razzaq अब पच्चीस साल पहले की कहानी बताए हैं एक लड़का का जिसका नाम रहता है ibrahim saqqah. अब देखिए मैं आप लोगों को पच्चीस साल पहले, यानी कि यहाँ पर फ्लैशबैक दिखाया गया है, पच्चीस साल पहले की कहानी बताई गई है। यहाँ पर Salam bin razzaq आए रहते हैं इंस्पेक्टर के तौर पर। अब ये पच्चीस साल पहले उसी स्कूल में मास्टर साहब हुआ करते थे, तो जब ये पच्चीस साल पहले टीचर हुआ करते थे स्कूल में, मास्टर साहब हुआ करते थे, तो उस वक्त की ये कहानी बता रहे हैं। ठीक है, तो बता रहे हैं Salam bin razzaq कि जब मैं धोरन गाँव के स्कूल में पहली बार मास्टर साहब बनकर यानी कि टीचर बनकर आया था, तो पहला दिन मैं बच्चों को पढ़ाया इस स्कूल में और पहला दिन मेरा अच्छा गया। ठीक है, मतलब ये अब पच्चीस साल पहले की कहानी बता रहे हैं। ठीक है, अब आप अब आप लोगों को पच्चीस साल पहले जाकर सोचना है इस तरह से, मतलब फ्लैशबैक में जाना है। तो पहली बार मैं आया था इस स्कूल में टीचर बनकर और पहला दिन मेरा अच्छा गया। और उस स्कूल के जो हेडमास्टर थे वो अब्दुल रब थे, याद रखना है।
धोरन गांव के इस स्कूल के हेडमास्टर कौन थे? तो अब्दुल रब। और पच्चीस साल के बाद Salam bin razzaq जो इंस्पेक्टर के तौर पर आए रहते हैं, उस वक्त भी इस स्कूल के हेडमास्टर अब्दुल रब ही थे, ठीक है। मतलब पच्चीस सालों तक जो है ना हेडमास्टर कौन थे? अब्दुल रब थे, ठीक है। तो वही बता रहे हैं कि उस वक्त हेडमास्टर जो थे वो अब्दुल रब थे और हमारी तरह दो और भी टीचर थे, अमीर अली और जनाब बदरुद्दीन। जनाब बदरुद्दीन साहब जो थे वो स्कूल के इंचार्ज थे, लेकिन हमारी तरह एक नॉर्मल टीचर अमीर अली भी थे। तो पहला दिन मेरा अच्छा गया और उसके बाद से मैं अपने घर में था। अमीर अली जो है ना वो भी टीचर थे, तो वो भी हमारे साथ हमारे घर में आए थे, बैठे थे, ठीक है। और अमीर अली और मैं अपने घर में दोनों जन बैठे हुए थे, बातें कर रहे थे। तभी एक जो है ना नौजवान जो दिखने में चौबीस पच्चीस साल का लग रहा था, वो हमारे घर में एंटर किया। और मतलब वो उतना गोरा भी नहीं था, सांवला रंग था और हट्टा कट्टा था, मतलब शरीर में था, ठीक है, एकदम पतला भी नहीं था। और कपड़ा वही पुराना फटा पुराना पहना था और चौबीस साल का चौबीस पच्चीस साल का वो हट्टा कट्टा लड़का था। वो जब लड़का आया और पानी भरने लगा पानी भरने लगा तो अमीर अली हमसे बोले कि ये देखिए इसका नाम है ibrahim saqqah, और ibrahim saqqah ये हैं मास्टर साहब जिनका नाम है Salam bin razzaq. मतलब कि यहाँ पर ibrahim saqqah जो है ना, ibrahim saqqah की परिचय मास्टर साहब से कराई जाती है और मास्टर साहब की परिचय ibrahim saqqah से कराई जाती है। और ख़ुद जो ibrahim saqqah है ना वो आता है तो बोलता है कि लगता है नए मास्टर साहब आए हैं। तो वही अमीर अली बोलते हैं कि जी हाँ, ये हैं Salam bin razzaq हमारे स्कूल के नए मास्टर साहब, नए टीचर, ठीक है। और Salam bin razzaq ये है ibrahim saqqah. देखिए साकी कहा जाता है भिश्ती को, यानी कि पानी पिलाने वाले को। जहाँ पर रेगिस्तानी इलाका होता है तो क्योंकि आप लोग जानते हैं कि रेगिस्तानी इलाकों में पानी की कमी होती है, तो वहाँ पर एक इंसान को मुकर्रर कर दिया जाता है पानी पिलाने के लिए, ठीक है। तो सभी को वही इंसान पानी पिलाता है, उसी को कहा जाता है साकी यानी कि भिश्ती। तो ibrahim saqqah जो था ना ये एक साकी था और ये कितने क्लास तक पढ़ा था? तो फोर्थ क्लास तक पढ़ा था, यानी कि चौथी दर्जे तक ये पढ़ा था, फोर्थ क्लास, याद रखिएगा, ठीक है। तो वो आया, बोला कि लग रहा है नए मास्टर साहब जी आए हैं। तो अमीर अली बोले जी हाँ ये नए मास्टर साहब हैं। और मास्टर साहब यानी कि Salam bin razzaq को बोलते हैं मास्टर साहब ये ibrahim saqqah है जो कि ये लोगों को पानी पिलाता है, ठीक है। और उसके बाद से ibrahim saqqah चला गया। फिर अगले दिन जो है ना मास्टर साहब यानी कि Salam bin razzaq अपने कमरे में बैठकर चुपचाप पढ़ रहे थे, मसनवी ज़हर इश्क पढ़ रहे थे, शौक़ लखनवी का लिखा हुआ। तो वो किताब पर वो मसनवी पढ़ रहे थे। तो फिर से आया ibrahim saqqah और मास्टर साहब को सलाम अलैकुम करते हुए, यानी कि सलाम अलैकुम मास्टर साहब, ठीक है। और घर में एंटर किया और उसके बाद से पानी भरने लगा। तो मास्टर साहब वालेकुम सलाम करके वो भी अपना पढ़ने लगे, जो मसनवी पढ़ रहे थे वो पढ़ रहे थे अपनी किताब में पढ़ने लगे। तो कुछ देर के बाद जो है ना ibrahim saqqah खुद मास्टर साहब से बोला कि मास्टर साहब आप बुरा ना माने तो एक बात पूछूं? तो मास्टर साहब कुछ देर कुछ देर तक सोचे, उसके बाद से बोले ठीक है पूछो, क्या पूछना चाहते हो? तो ibrahim saqqah बोला कि सुना है कि आप शेर व शायरी भी करते हैं। तो यहाँ पर मास्टर साहब को खुशी हुई कि चलो मेरी शेर व शायरी की चर्चा हो रही है इस गांव में, ठीक है। तो वो खुशी हुई, लेकिन फिर भी अपनी खुशी को दबाते हुए, मतलब जाहिर नहीं किए, दबाते हुए बोले कि तुम्हें किसने बताया कि मैं शेर व शायरी करता हूँ? तो ibrahim saqqah बोला कि अरे वो अब्दुल्ला भैंसा है ना, वही बताया। तो यहाँ पर जो है ना मास्टर साहब यानी कि Salam bin razzaq लेखक जो है वो जानते थे कि अब्दुल्ला भैंसा कौन है, लेकिन फिर भी पूछे अब्दुल्ला भैंसा, मतलब ये अपना तारीफ़ करवाना चाहते थे ibrahim saqqah के ज़बान से। तो वो बोले कि अब्दुल्ला भैंसा ये कौन है? तो ibrahim saqqah बोला अरे वही अब्दुल्ला भैंसा, सरपंच का लड़का, वही उसी के मुंह से मैंने सुना कि आप शेर व शायरी भी करते हैं। तो यहाँ पर मास्टर साहब यानी कि जो लेखक हैं वो बोले कि हाँ मैं शेर व शायरी करता हूँ, लेकिन तुम क्यों पूछ रहे हो? तो ibrahim saqqah बताया कि इसलिए क्योंकि मैं भी थोड़ा बहुत शेर व शायरी कर लेता हूँ। तो मास्टर साहब देखने लगे चौंक कर, मतलब चौंक गए और ibrahim saqqah की तरफ देखने लगे, क्योंकि दिखने से नहीं लग रहा था कि वो शेर व शायरी कर सकता है। कोट पहना था गंदा और पैंट पहना था, अधफटा पैंट पहना था और उस पर कोट पहन लिया था, फटा पुराना हुआ, ठीक है, और शक्ल से लग नहीं रहा था। तो यही चौंक गए मास्टर साहब की ऐसा इंसान भी शायरी कर सकता है, ठीक है। तो ibrahim saqqah बोला कि अरे मैं शेर व शायरी करता हूँ और मैं अपने कॉपी में भी लिखा हूँ, बहुत अच्छा अच्छा शेर व शायरी लिखता हूँ, आप बुरा ना माने तो मैं कल आपको लाकर दिखाऊँ और पढ़कर सुनाऊँ। तो मास्टर साहब जो है ना वो मना करने वाले थे, लेकिन ibrahim saqqah इतना प्यार से पूछा ही था कि अगर आप बुरा नहीं माने तो मैं कल आ जाऊँ आपके पास और जो भी मैं शेर व शायरी लिखा हूँ आपको पढ़कर सुनाऊँगा, एक बार आप ज़रा देख लीजिएगा कि मैं कैसा शेर व शायरी करता हूँ, ठीक है। बहुत प्यार से पूछा था। तो मास्टर साहब मना नहीं कर पाए, बोले कि ठीक है कल मगरिब की नमाज़ के बाद तुम आ जाना, ठीक है, आकर तुम अपनी शेर व शायरी ज़रा सुनाना, देखूँ कि तुम कैसा शेर व शायरी करते हो, ठीक है। तो अगले दिन मगरिब की नमाज़ पढ़ने के बाद मास्टर साहब अपने कमरे में ही बैठे थे। तो आया ibrahim saqqah, एकदम कुर्ता पजामा पहन कर आया था, एकदम फ्रेश तैयार होकर आया था और हाथ में नोटबुक लिए, वो कॉपी लिए जिसमें वो अपना शेर व शायरी लिखा था, लिए हुए आया और सलाम अलैकुम मास्टर साहब किया और अंदर एंटर किया घर के। तो मास्टर साहब बोले वालेकुम सलाम, आओ आओ बैठो, दिखाओ तो ज़रा। तो जो भी कॉपी वो लिया था जिसमें वो शेर व शायरी लिखा था ibrahim saqqah, वो मास्टर साहब को दे दिया। मास्टर साहब देखकर कॉपी उल्टे पलटे और पढ़ने की कोशिश की, लेकिन वो पढ़ नहीं पाए क्योंकि इतना छोटा छोटा चींटी बराबर लिखा गया था ना कि वो उनसे पढ़ा ही नहीं जा रहा था। तो मास्टर साहब बोले कि ये लो तुम ही पढ़कर सुनाओ। तो ibrahim saqqah जो है वो कॉपी ले लिया और वो पढ़कर सुनाने लगा, शेर व शायरी जो भी वो लिखा था वो पढ़कर सुनाने लगा। तो मास्टर साहब चुपचाप सुन रहे थे।
तो पढ़कर सुनाया, मतलब उसी तरीके से सुना रहा था कि तेरा खिड़की पे आना और नाजुक से दिल पर बिजली गिराना, कुछ इसी तरह का शेर व शायरी वो पढ़ रहा था। तो Ibrahim saqqah की ये शेर ये शायरी सुनकर जो है ना मास्टर साहब बोले कि देखो अभी रुको, तुम्हारे अंदर ख़यालात तो हैं लेकिन ख़यालात को ढालने के लिए लफ्ज़ों की कमी है तुम्हारे अंदर, तो इसीलिए तुम्हारे अंदर लफ्ज़ों का भंडार लगाने के लिए तुम्हें किताबें पढ़नी होगी। तो Ibrahim saqqah बोला किताबें किताबें तो मैं पढ़ता हूँ। तो मास्टर साहब बोले कि कैसे, कौन सी किताबें पढ़ते हो ज़रा बताओ। तो Ibrahim saqqah बोला कि पढ़ता हूँ ना, किस्सा दाई हलीमा, किस्सा यूसुफ जुलेखा, ठीक है, किस्सा तोता मैना, ये यही सब किताबें तो मैं पढ़ता हूँ। तो मास्टर साहब थोड़ा सा मुस्कुराए और बोले कि देखो ये किताबें तुमको नहीं पढ़नी है। और उनका जो मास्टर साहब का जो ढेर सारा वो किताब रखा हुआ था उसी में से, मतलब कबर्ड में से किताब, एक पुराने एडिशन का किताब निकाल कर वो Ibrahim saqqah को दिए और बोले कि लो इस किताब को पढ़ना, ठीक है, इसमें बहुत ही अच्छे अच्छे लफ्ज़ों का यूज़ किया गया है, अगर इसको तुम बार बार पढ़ते हो और पूरा कंप्लीट कर लेते हो तो फिर तुम्हारे अंदर लफ्ज़ों की भंडार लग जाएगी और तुम उसके बाद मतलब ये पूरा किताब ख़त्म कर लेते हो और पूरा पढ़ लेते हो, बार बार पढ़ते हो तो तुम्हारे अंदर लफ्ज़ों की भंडार लग जाओगी लग जाएगी और उसके बाद तुम फिर शेर व शायरी को, अपने ख़यालात को जो है ना शेर व शायरी के अंदाज़ में ढाल पाओगे। लफ्ज़ होने की वजह से लफ्ज़ों की भंडार रहेगी, तभी लफ्ज़ों की वजह से तुम अपने ख़यालात को शेर व शायरी के अंदाज़ में ढाल पाओगे, ठीक है। तो ये लो किताब पढ़ना, ठीक है। तो Ibrahim saqqah ले लिया और उसी वक्त पढ़ने लगा, ठीक है। पढ़ रहा था, खुश हो रहा था कि चलो मास्टर साहब जो है ना हमको हेल्प किए। और उसके बाद से मास्टर साहब बोले कि तुम खाना खाए? तो Ibrahim saqqah बोला नहीं नहीं मास्टर साहब, मैं जाकर घर पर खाना बनाऊंगा और फिर खाऊंगा, ठीक है। तो उसके बाद से शाम तो इसी तरह गुजर गई। अगले दिन जो है ना Ibrahim saqqah जाकर घर पर पढ़ा था, मतलब वो किताब जो मास्टर साहब दिए थे वो घर पर खूब पढ़ा था। उसके बाद से अगले दिन मास्टर साहब फिर ज़ोहर की नमाज़ पढ़ने के बाद अपने घर में बैठे हुए थे और वो भी किताब ही पढ़ रहे थे। तो फिर आया Ibrahim saqqah पानी लेकर, पानी भरने के लिए। उनके घर में जो घड़ा रखा था उसमें पानी भरने लगा और फिर Ibrahim saqqah जो है ना हंसते हुए बोला अस्सलाम वालेकुम मास्टर साहब, ठीक है। तो वालेकुम अस्सलाम। तो Ibrahim saqqah बोला कि अरे आपने जो किताब दिया है ना उसको मैं पढ़ चुका हूँ, ठीक है, बहुत सारे शेर तो मुझको याद भी हो चुके हैं, मतलब बहुत ही अच्छी किताब आपने दी है, ठीक है। तो Ibrahim saqqah की बात सुनकर मास्टर साहब खुश हुए, वो भी मुस्कुरा दिए। Ibrahim saqqah Ibrahim saqqah को देख कर क्या लग रहा है कि बहुत ही खुशमिजाज आदमी था, ठीक है, और खुददार भी था, मतलब किसी और के रोज़ी रोटी पर पलने वाला नहीं था, मतलब कि खुद से पैसा कमा कर खुद से खाने पर विश्वास करता था, यानी कि खुददार आदमी था, ठीक है।
तो ibrahim saqqah ये, ये बोलने लगा कि आप जो किताब दी है ना उसमें मैं बहुत अच्छे से पढ़ रहा हूँ और उसका कुछ शेर तो याद भी हो चुका है, आप कहो तो मैं सुनाऊँ। तो मास्टर साहब बोलते थे कि ठीक है ठीक है सुनाओ, बहुत अच्छी बात है, खूब पढ़ो खूब पढ़ो, इस तरह पढ़ोगे तो लफ्ज़ों की भंडार लगेगी और तुम्हें तुम्हारी शेर और शायरी बहुत ही अच्छी हो जाएगी, ठीक है ना। इसी तरीके से बात होती गई, ठीक है, और फिर चला गया ibrahim saqqah पानी भर कर और चला गया। फिर कुछ देर के बाद, एक दो घंटा के बाद फिर वापस दौड़ कर आया ibrahim saqqah मास्टर साहब के पास और बोला कि मास्टर साहब मास्टर साहब आपको बेदार खां देशमुख के यहाँ खाने जाना है। बेदार खां देशमुख धोरा धोरन गांव का सबसे हट्टा कट्टा और सबसे मालदार इंसान था और सभी लोग उससे बहुत ज़्यादा डरा करते थे। तो वही ibrahim saqqah बोला मास्टर साहब से कि आपको बेदार खां देशमुख के यहाँ खाने जाना है। तो मास्टर साहब समझ गए क्यों खाने जाना है, क्योंकि उस वक्त का रीति रिवाज था कि जिस घर के बच्चों को आप पढ़ाने जाओ, पढ़ाने से पहले उस घर के लोग आपको खिलाते थे, ठीक है। तो मास्टर साहब जो है ना वो बेदार खां देशमुख के घर में जितने भी बच्चे थे उसको पढ़ाने वाले थे। तो पढ़ाने से पहले, ट्यूशन पढ़ाने से पहले जो है ना इनको खिलाने, मतलब रीति रिवाज के हिसाब से इनको खिलाया जाता, ठीक है। तो बेदार खां देशमुख के यहाँ इनको खाने जाना था, तो वही ibrahim saqqah बता रहा था। तो मास्टर साहब कुछ देर जो है ना सोचे और ibrahim saqqah को रोक लिए, बोले कि रुको ibrahim saqqah, हमारे यहाँ कुछ खाना रखा हुआ है, मतलब टिफ़िन में है, तुम एक काम करो लेकर घर चले जाओ और तुम खा लेना। मतलब मास्टर साहब सोचे कि बेचारा इतना मेहनत करता है, पानी वगैरह लोगों को पिलाता है और उसके बाद से संदेश भी पहुंचाता है, तो क्यों ना इसी को दे देता हूँ, मेरे घर में जो खाना बचा हुआ है यही खा जाएगा, ठीक है। तो मास्टर साहब बोले कि लेकर चले जाओ और तुम ही खा लेना। तो ibrahim saqqah चुपचाप खड़ा रहा और फिर जाने लगा। तो सलाम मास्टर साहब जो है ना, यानी कि Salam bin razzaq, बोले कि जा क्यों रहे हो, हमारे यहाँ खाना रखा है, लेकर चले जाओ, खा जाना तुम, ठीक है। तो फिर जो है ना ibrahim saqqah चुपचाप हो गया और फिर जाने लगा। मास्टर साहब बोले अरे रुक क्यों नहीं रहे हो, जा क्यों रहे हो, मैं तुमसे कुछ बोल रहा हूँ, लेकर जाओ खा लो। तो ibrahim saqqah रुक गया और बोला कि देखिए मास्टर साहब, बुरा नहीं मानिएगा, लेकिन मैं खुद की मेहनत पर विश्वास करता हूँ, मैं खुद कमाता हूँ और ख़ुद अपनी कमाई से जो भी पैसा मिलता है उससे सामान ख़रीद कर लाता हूँ, सब्ज़ी वगैरह ख़रीद कर लाता हूँ और ख़ुद से बनाता हूँ, खुद पर खुद से ही खाता हूँ। मैं किसी की दी हुई नहीं खाना चाहता, मतलब किसी की रोज़ी रोटी पर नहीं पलना चाहता। अगर मुझे ऐसे ही खाना रहता तो मुझे तो हर रोज़ चार पांच घर से खाने मिल जाते, मैं हर रोज़, मुझे खाना बनाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती, हर रोज़ मुझे खाना मिल जाता और मेरा पेट भर सकता था। लेकिन मैं खुद की मेहनत पर विश्वास करता हूँ और मैं खुद से ही बना कर खाता हूँ। ये बात जो है ना मास्टर साहब को बहुत ज़्यादा मोटिवेट किया, ठीक है। उसके बाद से ibrahim saqqah चला गया। मास्टर साहब कुछ देर सोचे, ठीक है, मतलब उस दिन बहुत ज़्यादा सोचे थे। उसके बाद से क्या किए, गांव की जो बारी आती थी ना, मतलब कि गांव के हर घर से खाना आता था, आज इनके घर से, कल उनके घर से। मास्टर साहब मतलब जो स्कूल के ये मास्टर साहब थे तो गांव से बारी आती थी, तो वही जो है ना मास्टर साहब बंद करवा दिए। मतलब ये भी सोचे कि ibrahim saqqah देखो कितना खुददार इंसान है, हर इंसान को अपने कमाई पर मतलब खुददार होना चाहिए, अपने कमाई पर विश्वास होनी चाहिए, मतलब अपने कमा कर खुद से खाओ पियो, ठीक है, इस तरह होना चाहिए। तो इस बात से मोटिवेट हो गए थे मास्टर साहब, ibrahim saqqah की बातों से मोटिवेट होकर मास्टर साहब गांव की बारी बंद कर दिए थे। तो ibrahim saqqah दौड़ कर आया, बोला कि मास्टर साहब आपने गाँव की बारी बंद क्यों कर दी? तो मास्टर साहब बोले तुम भी तो किसी का दिया हुआ नहीं खाते हो ना, इसी वजह से मैं भी गाँव की बारी बंद कर दिया। मैं भी गांव के लोगों का दिया हुआ खाना क्यों खाऊं, मैं भी खुद से कमा कर खुद से खाऊंगा, ठीक है। तो ibrahim saqqah बोला अरे गांव की बारी में और खाना जो मैं खाता हूँ उसमें अंतर है। तो मास्टर साहब बोले कोई अंतर नहीं है, बस फ़र्क सिर्फ इतना है कि तुमको दिया जाता है तुम ला कर खाते हो, और हमारे पास जो खाना आता है वो हमको ला कर पहुँचाया जाता है, ठीक है, बस इतना ही अंतर है। तो ibrahim saqqah बोला कि ठीक है, अब जैसी आपकी मर्ज़ी, और उसके बाद से चला गया। तो मास्टर साहब जो है ना ibrahim saqqah की बातों से मोटिवेट होकर गांव की बारी बंद कर दिए और ख़ुद से कम कमाते थे, उससे जो खाना मतलब इनको आप यूँ कह सकते हैं जो भी पैसा मिलता था उससे खुद से खाना बनाते थे और खाते थे, ठीक है। अब देखिए एक दिन क्या हुआ, एक दिन हुआ ये कि मास्टर साहब रात में सोए हुए थे और अचानक रात को बहुत तेज़ शोर मचा गाँव में। तो मास्टर साहब उठकर चप्पल पहने और जल्दी जल्दी बाहर निकले कि आखिर हुआ क्या है। तो इनको पता चला कि बेदार खां देशमुख के यहाँ कोई चोर घुस आया है, ठीक है। मतलब ये बाहर निकल कर लोगों से पूछताछ किए तो पता चला कि बेदार खां देशमुख के यहाँ कोई चोर घुस आया था, इसी वजह से शोर मचा हुआ था। उसके बाद से मास्टर साहब आकर फिर से सो गए। सुबह हुई, ठीक है, स्कूल में पढ़ाएँ और फिर उसके बाद से स्कूल से वापस घर आने के बाद ये घर में थे और खाना बना रहे थे। तो हुआ ये कि ibrahim saqqah फिर वापस आया, मतलब इनके घर आया और आकर सलाम अलैकुम मास्टर साहब करते हुए पानी भरने लगा और बोला कि देखिए मैं आपके लिए ये चावल लाया हूँ, रोटी लाया हूँ, चटनी लाया हूँ, ये मैं बनाकर लाया हूँ आपको खिलाने के लिए, ये लीजिए आप खा लीजिए। तो मास्टर साहब बोले कि तुमको पहले बताना चाहिए था, मैं भी अपने घर में खाना बना लिया हूँ, ठीक है, तुम पहले बता देते तो मैं नहीं बनाता। तो ibrahim saqqah अब बोला था कि अब मैं इतने प्यार से लाया हूँ, आप खा लीजिए। तो मास्टर साहब बोले एक काम करो, तुम भी बैठो हम भी बैठते हैं, दोनों जन मिलकर आज खाते हैं, ठीक है। तो बोला ठीक है कोई दिक्कत नहीं, आज हम लोग दोनों मिलकर खा लेते हैं। तो मास्टर साहब और ibrahim saqqah दोनों बैठकर खाने लगे। बात करते करते खा रहे थे तो मास्टर साहब पूछें कि अच्छा बताओ, नहीं मास्टर साहब नहीं पूछे, ibrahim saqqah मास्टर साहब से पूछा कि मास्टर साहब आपकी शादी हो गई है?
तो मास्टर साहब थोड़ा सा मुस्कुराए और बोले कि नहीं, मेरी शादी तो नहीं हुई है, लेकिन मेरी मंगनी हो चुकी है और बहुत जल्द शादी भी हो जाएगी। और तुम अपना बताओ ibrahim saqqah, तुम्हारी शादी हो गई है कि नहीं? तो ibrahim saqqah बोला, थोड़ा सा मुस्कुराया, जैसे शर्माया नहीं जाता है, शर्माया और थोड़ा सा मुस्कुराया, बोला कि कहाँ मेरी शादी हुई है, मेरी शादी नहीं हुई है अभी। तो मास्टर साहब बोले अच्छा शर्माने की ज़रूरत नहीं है, बता दो, कोई लड़की होगी तुम्हारे मन में तो मैं बात कर दूँगा, ठीक है। अब ये बात सुनकर जो है ना ibrahim saqqah का चेहरा का एक्सप्रेशन बदल गया, वो थोड़ा टेंशन में आ गया और उसका चेहरा लाल हो गया। अब चुपचाप वो खाने लगा। मास्टर साहब बोले कि बताओ कोई बात है तो बताओ हमको, मैं जो भी तुम्हारा प्रॉब्लम होगा तुम्हारा सॉल्व कर दूंगा। तो वो कुछ नहीं बोल रहा था, खाते ही जा रहा था, खाते ही जा रहा था, ठीक है। और खा लेने के बाद बोला कि ठीक है मास्टर साहब अब मैं निकल रहा हूँ, ठीक है। और चुपचाप वहाँ से निकल गया। और उसके बाद से कई दिनों तक मास्टर साहब की मुलाकात सलाम ibrahim saqqah से नहीं हुई, ठीक है। मास्टर साहब को ऐसा लग रहा था कि मैं ही कुछ गलत नहीं ना बोल दिया जिसकी वजह से ibrahim saqqah नाराज़ हो गया, ठीक है, इतने दिनों से उससे मुलाकात भी नहीं हो रही है। अगले दिन जब मास्टर साहब गए स्कूल में तो अमीर अली से पूछे कि तुमने ibrahim saqqah को कहीं देखा, वो कहीं कितने दिनों से नहीं दिख रहा है, ठीक है। तो अमीर अली बोले, जो अमीर अली थे वो बोले कि अरे तुम इस चक्कर में क्यों फंस रहे हो, वो इधर उधर घूमता रहता है, ठीक है, छोड़ो उसको, जाने दो, उसके बारे में तुम क्यों सोच रहे हो, ठीक है। तो वहाँ पर ये बात हो गई, लेकिन फिर भी मास्टर साहब टेंशन में थे कि आखिर क्या हुआ है। उस दिन जब मैं पूछा था तो एकदम शांत हो गया, चुपचाप सा हो गया, उसके बाद से चला गया, इतने दिनों से मुलाकात भी नहीं हुई ibrahim saqqah की, ठीक है। अब ये सोच ही रहे थे तो कुछ दिन के बाद जो है ना, इसी तरह कुछ दिन बीत गया, ठीक है। कुछ दिन के बाद जो है ना ibrahim saqqah की मुलाकात जो है मास्टर साहब से हुई, ठीक है। मास्टर साहब से हुई तो मास्टर साहब जो है ना ibrahim saqqah से बोले कि आखिर बात क्या है बताओ, मैंने कुछ कह दिया है, मतलब तुम इतने दिनों से मुलाकात भी नहीं कर रहे हो हमसे, और उस दिन जब मैं तुमसे पूछा था तो तुम चुपचाप चले गए, तुम्हारा चेहरा का एक्सप्रेशन भी चेंज हो गया, कोई बात है, मैंने कुछ तुमको बोल दिया है तो बताओ। तो ibrahim saqqah बोला कि नहीं नहीं मास्टर साहब, आप ये कैसी बात कर रहे हैं, आप भला हमको कुछ, आपका कोई भी बात हमको दुख लग सकता है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है, आप ऐसा नहीं सोचिए, ठीक है। इधर मैं कुछ दिनों से बिज़ी हूँ बस। और उसके बाद से ibrahim saqqah जो है चला गया। मास्टर साहब को भी ये तसल्ली हो गया कि चलो हमारी बात से गुस्सा नहीं है, नाराज़ नहीं है, ठीक है। उसके बाद से मास्टर साहब आ गए, ठीक है। अब उसी रात को मास्टर साहब सोए हुए थे, ठीक है, अपने कमरे में, और सोकर और रात रात को सोए और सुबह में लेट से उठे, ठीक है। लेट से उठने के बाद मतलब स्कूल की घंटे की आवाज़ सुनाई दी तो ये उठे थे, मतलब कि प्रेयर लग चुका था, और ये जाकर स्कूल में खड़े हुए देख रहे हैं कि बहुत ही कम बच्चे आए हैं, पाँच छः बच्चे ही आए हैं। तो मास्टर साहब अमीर अली से पूछे कि आखिर इतने कम बच्चे आज क्यों आए हैं स्कूल में? तो अमीर अली बोले कि आपको कुछ नहीं पता, तो मास्टर साहब बोले कि क्या हुआ, हमको कहाँ कुछ पता है, क्या हुआ है, कुछ हुआ है क्या? तो अमीर अली बोला आपको सच में कुछ नहीं पता, आज रात को क्या हुआ था आपको नहीं पता है? तो मास्टर साहब बोले कि नहीं, हमको कुछ नहीं पता है, क्या हुआ था, कुछ हुआ था क्या? तो अमीर अली बोले अरे आपको नहीं पता है, बेदार खां देशमुख की जो बहन है ना उसकी मौत हो गई है। कई लोग जो है ना कई तरह के बातें बना रहे हैं। कुछ लोग कह रहे हैं कि उस दिन जो चोर घुसाया था, चोर घुसाने का जो शोर हुआ था वो कोई चोर नहीं घुसा था, बेदार खां देशमुख की बहन का कोई आशिक था जो कि उससे मिलने के लिए आया था, ठीक है। और शायद यही बात उनके घर वालों को पता चल गई, तो इसी वजह से बेदार खां देशमुख की बहन को जो है ना बेदार खां देशमुख के घर वाले खूब पीटे होंगे और वही लोग कुएं में डाल दिए होंगे, मार दिए होंगे, या फिर हो सकता है कि सहन नहीं कर पाई होगी अपने परिवार का जो है ना, मतलब उसके परिवार वाले मारते होंगे, पीटते होंगे, तो इसी वजह से बर्दाश्त नहीं कर पाने की वजह से वो खुद ही खुदकुशी कर ली होगी कुएं में कूद कर। तो तरह तरह के लोग तरह तरह की बातें बना रहे थे और यहाँ पर मास्टर साहब चुपचाप सुन रहे थे। इनको ये सारी बात पता चल गई। उसके बाद से मास्टर साहब चुपचाप हो गए। फिर उनको पता चला कि उसी रात को बेदार खां देशमुख की बहन जिसकी मौत हुई है उसको दफनाया जाने वाला है, यानी कि जनाजा उसी दिन उसी रात को उठने वाला था। तो जनाजा उठ गया था। वहाँ पर पहली बार जो है ना जनाजा की नमाज़ पढ़ने के लिए, मतलब जनाजा में शामिल हुए थे मास्टर साहब। ज़िंदगी में पहली बार बेदार खां देशमुख की बहन की जनाजा में गए थे ये, ठीक है। तो बेदार खां देशमुख की बहन का जनाजा उठा, ठीक है, आगे आगे मैयत को लेकर जाया जा रहा था और पीछे पीछे सभी लोग जा रहे थे और सबसे लास्ट में जो है ना मास्टर साहब चल रहे थे, सबसे लास्ट में। ये सोचे कि सभी लोग आगे जा रहे हैं, भीड़ आगे जा रही है, मैं सबसे लास्ट में चलता हूँ, ठीक है। और रात हुई थी जो है ना, तेज़ हवाएं चल रही थी, बादल छाया हुआ था, तेज़ हवा एकदम तूफान की तरह, ठीक है, तेज़ हवाएं चल रही थी और बादल छाया हुआ था, ठंड भी लग रहा था। और ये सोचे कि चलो मैं रास्ते में लास्ट में ही चलता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो सबसे लास्ट में मास्टर साहब चल रहे थे, लेकिन इनको ऐसा लग रहा था कि इनके पीछे भी कोई आ रहा है, मतलब मैं लास्ट में नहीं हूँ, हमारे पीछे भी कोई है, मतलब सबसे लास्ट में कोई और है, ठीक है। जब पीछे मुड़ कर देखें तो सच में कोई इनके पीछे भी था जो कि आ रहा था, ठीक है। वो काली कमली ओढ़े, यानी कि काली कंबल ओढ़े कोई इंसान था, कोई शख्स था जो कि इनके पीछे पीछे आ रहा था, ठीक है, सबसे लास्ट में वो था। अब जब जब जनाजा का नमाज़ पढ़ने के लिए बारी आई तो वहाँ पर ये हुआ कि जिसको जिसको नमाज़ पढ़ना है जनाजा का वो नमाज़ पढ़े और जिसको नहीं पढ़ना है वो अलग खड़े हो जाए, ठीक है। तो जिसको नमाज़ पढ़ना था वो पढ़ रहे थे नमाज़ और जिसको नहीं पढ़ना था वो अलग खड़े थे। तो वहीं पर मास्टर साहब भी नमाज़ नहीं पढ़ रहे थे, साइड में पेड़ के पास खड़े हुए थे। तो पेड़ के पास जब खड़े हुए थे तो देखें कि वही काली कंबल ओढ़े वो इंसान जो था वही काली कंबल ओढ़े हुए जो लास्ट में सबसे लास्ट में चल रहा था वही उनके पास आ रहा है और आकर धीरे से उनके कंधे पर हाथ रखा और बोला मास्टर साहब। तब जैसे ही मास्टर साहब आवाज़ सुना आवाज़ सुने मास्टर साहब तो इनको समझ में आ गया कि वो कौन है। जी हाँ, वो कोई और नहीं ibrahim saqqah ही था जो कि काली कंबल ओढ़े आ रहा था सबसे लास्ट में। और पीछे से जब वो पेड़ के पास खड़े थे तो मास्टर साहब की कंधे पर हाथ रखकर बोला मास्टर साहब। तब मास्टर साहब जो है ना इनको समझ में आ गया कि ये ibrahim saqqah ही है, ठीक है। उसका हाथ बहुत ज़्यादा गर्म था, यानी कि उसकी तबीयत तेज़ ख़राब थी। मतलब कि जो ibrahim saqqah था मास्टर साहब को ये एहसास हो गया था कि ibrahim saqqah की बहुत तेज़ तबीयत ख़राब है। वो काली कंबल को ओढ़े था, उसको बहुत तेज़ ठंड लग रही थी, काँप रहा था, छींकें हो रही थी, बुखार भी था, बहुत तेज़ तबीयत ख़राब था, ठीक है। तो वो बोला एक मुट्ठी, तो मास्टर साहब बोले कि तुम ibrahim saqqah यहाँ पर? तो वो ibrahim saqqah जो है ना एक मुट्ठी मिट्टी उठाकर मास्टर साहब को दिया और बोला कि मास्टर साहब ये उस कब्र पर डाल दीजिएगा हमारी तरफ से, ठीक है। तो मास्टर साहब उस मिट्टी को अपने हाथ में ले ली और बोले ठीक है। और जब उसको दफनाया जा रहा था बेदार खां देशमुख की बहन को, तो दफनाने के बाद जब मिट्टी डाला जा रहा था तो मास्टर साहब जो है ना वही मिट्टी जो कि ibrahim saqqah उनको दिया था वही ले जाकर उसकी कब्र पर डाल देते हैं, ठीक है। उसके बाद से वो देखते हैं कि कहीं वो मतलब ibrahim saqqah दिख ही नहीं रहा है, काली कंबल ओढ़े यहीं पर तो खड़ा था, आखिर कहाँ चला गया। चारों तरफ देख रहे थे, कहीं नहीं मिला। सभी लोग जनाजा का नमाज़ पढ़ने के बाद और दफनाने के बाद सभी लोग चले गए। तो इब्राहिम मास्टर साहब जो है ना ये सोचे कि ibrahim saqqah भी चला गया होगा, ठीक है, लग रहा है मिट्टी देकर वो भी चला गया। तो फिर मास्टर साहब ये भी चले गए, सोचे कि अब सब लोग चले गए तो हम भी चले जाते हैं। तो अब वहाँ से कब्रिस्तान से वो चले गए मास्टर साहब और जाकर सो गए। जब सुबह हुई तो फिर एक अचानक शोर उठा। तो जब अचानक शोर उठा तो मास्टर साहब की नींद खुल गई। अब फिर जल्दी जल्दी वो चप्पल पहनकर और दौड़े हुए दरवाज़ा खोलकर बाहर निकले। तो लोगों से पूछताछ किए तो पता चला कि बेदार खां देशमुख की जो कब्र है उसके ऊपर कोई इंसान जो है ना कोई शख्स मरा पड़ा है, ठीक है। तो जब दौड़ कर गए ये मास्टर साहब जाकर देखे दौड़े दौड़े कि आखिर कौन बेदार खां देशमुख की कब्र बेदार खां देशमुख की बहन के कब्र के ऊपर मरा पड़ा है। तो जाकर देखें, भीड़ को हटाते हुए जाकर देखे मास्टर साहब, तो वो कोई और नहीं था, ibrahim saqqah ही था। तब जाकर मास्टर साहब को सारी गुत्थी समझ में आई, सारी कहा सारा कहानी का सार समझ में आया। तब इनको एहसास हुआ कि अच्छा, मैं उस दिन जब बोला था, शादी का बात किया था कि तुम्हारे मन में अगर कोई लड़की है जो जिसको तुम पसंद करते हो तो मुझे बता दो, तो क्यों ibrahim saqqah के चेहरे का एक्सप्रेशन चेंज हो गया, क्यों उसका चेहरा लाल हो गया और वो क्यों चुपचाप हो गया था, ठीक है ना। तब इनको समझ में आया कि ibrahim saqqah और बेदार खां देशमुख की बहन ये दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करते थे। और ibrahim saqqah जो कि बहुत ही छोटा कास्ट का था और बेदार खां देशमुख जो कि उस गांव का सबसे मालदार इंसान था, ठीक है, सभी लोग उससे डरा करते थे, सबसे हट्टा कट्टा पहलवान इंसान था, मतलब वो बड़े कास्ट का था। तो यहाँ पर कास्ट जो था ना, यानी कि जाति के भेदभाव के कारण जो है यहाँ पर इन दोनों की मौत हो गई। मतलब इनका शादी जो है ना, इनका निकाह कभी पॉसिबल ही नहीं हो सकता था, ठीक है। मतलब ये मास्टर साहब अपने आप में भी ये गिल्टी फील कर रहे थे कि काश ibrahim saqqah हमको बता दिया रहता तो मैं कुछ ना कुछ करके कोई ना कोई रास्ता निकाल देता, ठीक है। तो यहाँ पर उनको बहुत ज़्यादा अफसोस हो रहा था। देख रहे थे कि बेदार खां देशमुख की बहन के कब्र के ऊपर बेचारा ibrahim saqqah मरा पड़ा है। इनको बहुत ज़्यादा अफसोस हो रहा था। सारी यादें, सारी बातें जो है ना ibrahim saqqah की मास्टर साहब को याद आने लगी। ये सोच रहे थे कि काश मैं ibrahim saqqah को बचा लेता, इन दोनों की मौत होने से बचा लेता, एक बार ibrahim saqqah हमको बताया रहता तो, ठीक है। इनको उस वक्त उनको ये बात समझ में आई कि ibrahim saqqah और बेदार खां देशमुख की बहन ये एक दूसरे से मोहब्बत करते थे और ये जानते थे कि इन दोनों की शादी इस ज़िंदगी में नहीं हो पाएगी, ठीक है। इस वजह से बेदार खां देशमुख की बहन खुदकुशी कर ली, उसकी मौत हो गई और उसकी मौत होने के बाद बेचारा ibrahim saqqah वो भी उसके कब्र के ऊपर मरा पड़ा, यानी कि वो भी मर गया। तो यहाँ पर भेदभाव, जाति के भेदभाव के कारण दो लोगों की जानें चली गई, ठीक है। और यहीं पर इस कहानी का दी एंड हो जाता है। लेकिन अगर आप लोग इस पूरी कहानी को खुद से पढ़ेंगे ना तो मुझे लगता है कि और भी ज़्यादा आप लोग इमोशनल हो जाएंगे, क्योंकि ये मैं बहुत ही सिंपल करके आप लोग को बताई हूँ, लेकिन रियली में जब इस कहानी को पढ़ेंगे, लफ्ज़ों को जो सजा कर लिखा गया है ना, उसको जब आप लोग पढ़ेंगे तो आप लोग रो देंगे, ठीक है। यहाँ पर आप लोगों को आप लोग ज़्यादा इमोशनल ना हो जाए, भावुक ना हो जाए, आँख से आंसू ना निकले, इस वजह से मैं थोड़ा सिंपल करके सरल भाषा में ही आप लोगों को ये कहानी बताई हूँ। और फाइनली ये कहानी का दी एंड हो गया, ये पूरा अफसाना कंप्लीट और पूरा चैप्टर कंप्लीट पूर्ण रूप से, क्योंकि राइटर के बारे में भी समझ गए और पूरी कहानी मैं आप लोगों को बता ही दी। तो यहाँ पर दो लोगों दो लोग जो एक दूसरे से मोहब्बत करते थे, जाति के भेदभाव के कारण दोनों लोगों की जानें चली गई, ठीक है ना। और यहीं पर ये कहानी का दी एंड हो जाता है। तो I hope आप लोगों को पूरी कहानी समझ में आई होगी। कैसा लगा कहानी कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई हूँ अगर समझ में आया है तो वीडियो को लाइक अभी तक नहीं किए हैं तो फटाफट लाइक कर दे। लाइक तो बनता है क्योंकि यहाँ पर चैप्टर नंबर टेन कंप्लीट हो गया। फटाफट लाइक कर दीजिए और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर देना है आप लोगों को। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलेंगे हम लोग अगली वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।